नमस्कार दोस्तों, welcome back to HR money solution. दोस्तों ये आज की एक स्पेशल वीडियो है मेरे सभी व्यूअर्स के लिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं भैया कि आज की डेट में मॉडर्न जमाना चल रहा है, मार्केट के अंदर बहुत सारी जो फ्लक्चुएशन आप लोगों को देखने को मिल रही होगी। साथ में आज के समय में नए नए स्टार्टअप और जो नए नए business है वो कंटिन्यू बढ़ते हुए जा रहे हैं, उनकी ग्रोथ के साथ हमारा देश भी दोस्तों आगे बढ़ रहा है। जब भी हम किसी business की बात करते हैं तो उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट रोल है वो अदा करता है Cash Flow. Cash Flow के साथ ही हम अपने business को कंटिन्यू आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों Cash Flow जो business की डेली की एक्सपेंसेस है उसकी रिक्वायरमेंट है, जैसे कि जो स्टाफ की सैलरी पे करनी है, नए नए स्टाफ हायर करने हैं, नई इन्वेंट्री ऐड करनी है, साथ में दोस्तों जो और भी जो business के एक्सपेंसेस है वो सब कुछ फुलफिल होते हैं Cash Flow के साथ, यानी कि पैसे के साथ। दोस्तों जो Cash Flow है एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिससे हमारे जो business है उसका रेवेन्यू बढ़ता है, जिससे हमें जो प्रॉफिट भी बढ़ता है और हमारा business एक नई ऊंचाइयों को छूता है। Cash Flow दोस्तों जो रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट होती है Business Loan के द्वारा। दोस्तों जो Business Loan है इधर हमारे प्लान्ड अनप्लान्ड जो भी business है उनके अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल यानी कि सबसे जरूरी चीज है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं इधर जो 10 पॉइंट आपके सामने डिस्कस करूंगा कि भैया जो Business Loan है वो बेटर क्यों है दूसरी चीजों की अपेक्षा। तो आप जो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि Business Loan से रिलेटेड आपके जितने भी डाउट हैं इधर एक एक क्लियर हो जाए और आप भी Business Loan के साथ आपके business को आगे बढ़ा सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों Business Loan में हमारा जो फर्स्ट फैक्टर आता है वो आता है फ्लेक्सिबिलिटी फॉर यूजेज। अगर आप लोग देखेंगे कि जो जो इन्वेस्टर यानी जो इक्विटी के बेस पर जो रहते हैं उनको छोड़कर अगर हम किसी बैंक या एनबीएफसी कंपनी से हम Business Loan लेते हैं तो जब भी आप अपने business को रन करते हैं तो बैंक या एनबीएफसी कंपनी उसके अंदर कोई भी इंटरफेयर नहीं करती। यानी आपने बैंक या एनबीएफसी कंपनी से इधर Business Loan ले लिया, उसके बाद आपका दिल चाहे उस तरह से आप अपने business को रन कर सकते हैं। उसके अंदर बैंक या एनबीएफसी कंपनी कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगी। जिस तरह से आपको आपका business रन करना है उस तरह से रन कीजिए। यानी कि जितना भी अमाउंट इधर हम बैंक से या एनबीएफसी कंपनी से Business Loan लेते हैं वो हम अपने business के अकॉर्डिंग उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। और जितना हमने इधर Business Loan ले लिया है भैया स्टेप बाय स्टेप, जैसे कि उन्होंने जो Business Loan की जो रीपेमेंट का जो टर्म दिया है उसके हिसाब से हम हर महीने या जिस भी तरह से उन्होंने रीपेमेंट का टाइम दिया है उसके साथ टाइमली हम जो Business Loan है वो रीपे करते रहते हैं और जिससे हमारे business में कोई इंटरफेयर नहीं होता है और हम अपने हिसाब से अपने business को आगे ग्रो कर सकते हैं। सेकेंडली पॉइंट दोस्तों जो है Business Loan कन्वीनियंट और इजी है। सिंपली अगर आपको Business Loan चाहिए तो आप किसी भी बैंक या एनबीएफसी कंपनी के पास जाइए, जो भी आपको Business Loan जिस भी तरह का चाहिए वो आप बैंक या एनबीएफसी कंपनी को अपना जो पॉइंट है वो बता दीजिए बता दीजिए और इजीली वे में आपको जो Business Loan प्रोवाइड हो जाता है। लेकिन अगर आप इक्विटी यानी अगर आप भैया इन्वेस्टर ढूंढने जाओगे तो सबसे पहले आपको ढूंढना पड़ेगा, उसके बाद आपको जो business का मिशन बताना पड़ेगा और भी बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स है आपको भैया इन्वेस्टर को दिखाने पड़ेंगे और पता नहीं तब आप उधर से आपको पैसा मिले या ना मिले। लेकिन Business Loan बहुत ही ईजी है। एक बार सिंपल से भैया किसी भी बैंक एनबीएफसी कंपनी के पास जाइए और ईजिली वे में उधर से आपको जो Business Loan है सिंपली स्टेप के द्वारा अवेल हो जाता है और जिससे आपका जो Cash Flow है वो भैया इधर मेंटेन रहता है। Business Loan में हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है थर्ड पॉइंट, वो है रीजनेबल इंटरेस्ट रेट। जहां भी भी आप किसी भी बैंक या एनबीएफसी कंपनी से जब भी आप Business Loan लेने जाओगे तो रीजनेबल प्राइसेस के ऊपर यानी रीजनेबल इंटरेस्ट रेट के ऊपर आपको Business Loan प्रोवाइड हो जाता है। क्योंकि Business Loan में जितने भी जो लेंडिंग रहते हैं उनके अंदर जो कंपटीशन बहुत रहता है, तो जब भी आप Business Loan लेने जाओगे एक रीजनेबल प्राइस यानी रीजनेबल इंटरेस्ट ऑफ रेट के ऊपर आपको Business Loan इधर मिल जाता है, जिससे आपका दोस्तों जो वो इंटरेस्ट का बर्डन है वो भी कम होता है और साथ में इधर business grow होने में भी आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है। दोस्तों Business Loan का फोर्थ और मेन पॉइंट आ जाता है कि इधर आपको जो business का जो प्रॉफिट है उधर आपको शेयरिंग करने की कोई जरूरत नहीं है। यानी कि आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी इन्वेस्टर को इधर लेके आते हैं तो आपका business जैसे ग्रो होता है तो उस हिसाब से जो प्रॉफिट है आपके business का वो आपके इन्वेस्टर के साथ शेयर करना पड़ता है। लेकिन Business Loan में ऐसा नहीं है। आपने जब भी किसी बैंक या एनबीएफसी कंपनी से Business Loan लिया और जो इंटरेस्ट रेट है वो फिक्स्ड रहता है, उसके हिसाब से आपकी जो एक रिपेमेंट टाइम रहता है, जो अमाउंट फिक्स रहता है, आप हर महीने उनकी जो एज ए ईएमआई है वो रिपेमेंट करते रहिए। आपका business किस कितना भी ग्रो हो वो आपसे शेयरिंग नहीं मांगेंगे। और दोस्तों एक सिंपली सी भैया आप जो शेयरिंग का एक बहुत बड़ा जो पार्ट है इधर बचा सकते हो। और साथ में अगर आपको business ईएमआई और प्रिंसिपल अमाउंट के बारे में जानना है तो ईएमआई कैलकुलेटर यूज करके आप ये सब कुछ जान सकते हैं। Piramal Finance की वेबसाइट पे जाएं और सिंपली पता चल जाएगा कि आपको इसके बारे में Piramal Finance पे आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी कि भैया कितना ईएमआई है, कितना प्रिंसिपल अमाउंट होगा, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा। उधर आप लोग जाइए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, एक बार आप जरूर चेकआउट कर लीजिए भैया कि Business Loan आप ले रहे हैं उसका इंटरेस्ट रेट, प्रिंसिपल अमाउंट क्या रहेगा, ईएमआई कितनी बनेगी, ताकि आपके loan से रिलेटेड जो डाउट्स हैं कि आपको डर रहता होगा कि भैया अगर मैं Business Loan लूंगा तो इतना देना पड़ेगा, नहीं, सिंपली Piramal Finance के ऊपर जाइए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, और हर एक पॉइंट loan के बारे में उधर आपको बारीकी से समझ में आ जाएगा। दोस्तों Business Loan में हमारा फिफ्थ पॉइंट आ जाता है कि नो कोलेटरल रिक्वायर्ड, यानी कि जब भी आप किसी भी बैंक एनबीएफसी कंपनी से Business Loan लेने जाते हैं तो आपको बिना किसी चीज को मॉर्गेज किए हुए, यानी आपको कोई कोलेटरल की जरूर, जरूरत रहती है। ये जितने भी Business Loan है दोस्तों पूरी तरह से लगभग अनसिक्योर्ड loan रहते हैं। सिंपली आपको जो क्राइटेरिया दिया है उसको फुलफिल कीजिए और इधर जो ये अनसिक्योर्ड loan है यानी जो Business Loan है इजीली आपको मिल जाते हैं और सिंपली अवेल भी हो जाते हैं। तो Business Loan में हमारा नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है working capital support. Business loan के अंदर आपको जो वर्किंग कैपिटल का सपोर्ट भी मिलता है, जिससे आपको जो पैसों की जो जरूरत है, जब भी आपको जैसे जो सैलरी है या लिक्विडिटी करंट के टाइम पर आपको पैसे की रिक्वायरमेंट रहती है, तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है। आप जो डेली ऑपरेशन है एंड जो शॉर्ट टर्म के एक्सपेंसेस है कवर कर सकते हो इमरजेंसी फंड में, जब भी आपको रिक्वायरमेंट हो जाती है। तो जो कैपिटल की जो ये सपोर्ट है, एक अच्छा जो loan का, जो Business Loan का ऑप्शन रहता है, जिसको आप इजीली है इधर अवेल कर सकते हो। ठीक है, साथ Business Loan में हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि मल्टीपल loan ऑप्शन। इसमें आपको जो Business Loan में मल्टीपल जो loan के ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म है, मशीनरी loan है, जो शॉर्ट टर्म के loan रहते हैं, वर्किंग कैपिटल टाइप के, यानी जिस भी तरह के आपको आपके business के लिए loan की रिक्वायरमेंट रहती है, बैंक या एनबीएफसी कंपनी के पास जाकर आप उसी तरह का जो Business Loan है इजीली अवेल कर सकते हो। यानी कि जिस भी तरह का भैया आपका business है, जिस तरह का loan की आपको रिक्वायरमेंट रहती है, बहुत सारे जो loan के जो Business Loan के जो ऑप्शन है बैंक या एनबीएफसी कंपनी के पास मिल जाएंगे। आपको जिस भी क्राइटेरिया का loan चाहिए इजीली आपको उधर बताना है और सिंपली वे में जो इनके पास मल्टीपल ऑप्शन रहते हैं उसमें से आप कोई भी Business Loan है इजीली अवेल कर सकते हो और अपने business को Business Loan के द्वारा इधर काफी हद तक उसको बढ़ा सकते हो। दोस्तों Business Loan में हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता था वो हो जाता है टैक्स बेनिफिट। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो, Business Loan में आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलते हैं, जैसे जो पेबल इंटरेस्ट टैक्स जो डिडक्टेबल रहता है, इसका इंक्रीज लिमिट एंड जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो आप चेक कर सकते हैं। जब भी आप किसी बैंक या एनबीएफसी कंपनी के पास Business Loan लेने जाते हैं तो उसका एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया आप उन्हीं के सामने चेक कर सकते हैं कि भैया कितना आपको बेनिफिट मिलेगा। तो भैया Business Loan के साथ इधर जो आपको टैक्स का बेनिफिट है वो भी मिल रहा है। तो आप लोग सोच लीजिए कि जो Business Loan है आपके business के लिए कितना ज्यादा इधर जो है फायदेमंद हो सकता है। Business Loan के अंदर आपको एक और खासियत दिख जाएगी कि Business Loan तुरंत आपको मिल जाता है, यानी कि जब, जब भी आप Business Loan लेने जाते हैं तो इसके लिए आपको मिनिमम जो डॉक्यूमेंट्स है वो रिक्वायरमेंट रहते हैं। और जो बैंक या एनबीएफसी कंपनी है कि भैया आपको जो business का ऑपरेशन ना रुक जाए, उसके अंदर जो Cash Flow है वो मेंटेन रहे, तो Business Loan का दोस्तों जो डिस्पर्सल है यानी कि जो, अम, आपको मिलना रहता है वो इजीली वे में मिल जाता है और मिनिमम डॉक्यूमेंट के साथ ये आपको तुरंत मिल जाता है। यानी कि इधर आपको जो टाइम टेकिंग प्रोसेस है दूसरे लोनों की तरह वो इधर नहीं रहता, तो इजीली वे में आप अवेल कर सकते हो, साथ ही इजीली आपको ये मिल भी जाता है। Business Loan का हमारा नेक्स्ट पॉइंट है इंप्रूव्ड business क्रेडिट। जब भी आप किसी भी बैंक या एनबीएफसी कंपनी से Business Loan लेते हैं तो इससे जो business का Credit Score है वो भी इंप्रूव होता है। इसके लिए करना क्या पड़ता है भैया, सिंपली आपने किसी भी बैंक या एनबीएफसी कंपनी से loan ले लिया Business Loan, उसके बाद उसकी जो ईएमआई है या जो रीपेमेंट है आप कंटिन्यू करते रहिए। इससे जो आपका जो business है उसका जो क्रेडिट है वो तो साथ में ही इंप्रूव होगा ही होगा, साथ में आपका भी जो Credit Score है वो भी इधर इंप्रूव होगा। और दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जैसा जो business क्रेडिट है या जो Credit Score इंप्रूव हो जाता है तो इसके साथ आपको फ्यूचर में जो और पैसे की अगर आप मदद चाहिए तो वो भी आपको काफ़ी हेल्प तक मिल जाते हैं, यानी आपको ईजिली हो जाता है। Credit Score की बाकी डिटेल के लिए आप जो Piramal Finance पे, फाइनेंस पे चेक कर सकते हो, जहां आप Credit Score देख सकते हो एंड बाकी business में जो गाइडलाइंस है आपको जो फाइनेंस एक्सपर्ट्स है उनके से उनके साथ उधर बात कर सकते हो, जिसमें आपको पूरी हेल्प मिलेगी। इसके लिए दोस्तों आपको करना कुछ नहीं है, मैंने जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उधर जाकर आप सिंपली चेकआउट कर लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे इस वीडियो में मैंने आपके सामने 10 ऐसे पॉइंट आपके बताए हैं कि जो Business Loan बेटर क्यों है। जिन 10 पॉइंटों को सुनकर आप पूरी तरह से सेटिस्फाई हो गए होंगे कि हाँ भैया एक्चुअली में ही इधर हमें जो Business Loan है हमारे business के लिए लेना चाहिए। और दोस्तों फाइनली अगर आपको Business Loan की रिक्वायरमेंट है या फिर अगर आप लोग Business Loan के बारे में सर्च कर रहे हैं तो इधर मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करना चाहूंगा Piramal Finance. जैसे कि इधर आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे Piramal Finance को इधर आपको Business Loan से रिलेटेड जो गाइडेंस है, इनके जो एक्सपर्ट हैं उनके द्वारा आपको गाइडेंस दी जाएगी और साथ में किस तरह का Business Loan चाहिए, कितना चाहिए, क्या इंटरेस्ट रेट रहेगा, सब कुछ सिंपली आपको Piramal Finance के जो एडवाइजर है उनके द्वारा आपको स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा, ताकि Business Loan से रिलेटेड आपके पूरे डाउट इधर क्लियर हो जाए। तो सिंपली दोस्तों जो Piramal Finance का जो लिंक है, जो वेबसाइट है, इधर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप एक बार जरूर चेक कीजिए कि ताकि भैया आपके जो Business Loan लेने के लिए जो आप कोशिश कर रहे हैं वो आपको ईजिली अवेल में मिल जाए और Business Loan के साथ आप ईजिली वे में आपके business को और ज्यादा बढ़ा पाए और ये सिंपली पॉसिबल हो पाएगा Piramal Finance के साथ, जिसका लिंक इधर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फाइनली दोस्तों आपको जो यह वीडियो है Business Loan से रिलेटेड कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। अगर आपका और कोई भी कमेंट है वो भी मुझे जरूर बताइएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।